गोरकपुर की यह आध्यात्वेक, सांस्कतिक, एत्यासिक नगरी में, मैं आज गुरु गोरक्ष नाश्ची महाराज को सश्चत प्रणाम करता हूँ उनके तप से, उनकी तपश्चा से, उनके समर्पन से, उनकी सेवा से, इस घुमी को राष्ट्री और अंतराष्टी इस्तर पर आध्यात्पिक, सांस्कतिक और धर्म की नगरी के रूप में आज सम्मान मिला है। आज कुशी है कि गोरक्ष मंदिल के वर्तमान, पीठादेशर, योगी आदितिनाजी ने, उसी परंप्रा को, उसी आध्यात्मिक, धर्म, और संस्कारों को, कठिन परियस्यम से आगे बढ़ाने का प्रयास किया है। यह धर्ती जो पूरी विश्च के अंदर पूरे देश के अंदर, एक नाज संप्रदाय से जिसके गाउं के अंदर शहरों के अंदर दूर दराज इलाकों के अंदर नाज संप्रदक के कि उन सभी विचारों के मानने वाले लोगों ने मांतों ने योग्यों ने भारती आध्यात्मिक संस्कति धर्म को मंदिरों को उन मुगल शास्कों के आक्रमन से बचाने का काम किया कि ब्रंगली अवदेशा नंजी महराज को भी मैं प्रणाम करता हूं और विशीष रूप से मैं कह सकता हूं कि एक दूर दस्टी कि उस आजादी के उस आंदूलन के समय महामन मदन महुन बालवी जी ने जो विचार रखे कि धर्म आध्यात्मिक के साथ जब तक हम अच्छी शिक्षा अच्छे संस्कार अच्छे विचार नहीं देंगे कि हम आजादी के आंदूलन की जंग जीत भी जाएंगे लेकि नए भारत का निर्माट निकर पाएंगे और उसी को आगे लेकर कि ब्रह्मलीन कि महंत कि दिक्वजी नाज जी ने गुनिस सो बतीस के अंदर जब देश के अंदर आजादी का आंदूलन पीक पे था यह धरती उस आजादी आंदूलन के सुनता सेनाने और ब्रिदानों के लिए याद करने वाली धरती है उन्होंने जब आजादी के आंदूलन को एक दिशा दी लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि एक ऐसी शिक्षा जो विक्तित का दिर्वान करें जो एसी पीडी तयार करें जो शिक्षा के साथ साथ अपने धर्म के साथ साथ समर्पन सेवार समर्पित राष्ट भक्ति के नौजवानों के एक खोस्त तयार होना चाहिए और इसलिए उन्होंने महाराना प्रताप शिक्षा परिश्ट के नाम से एक छोटा सा संस्तान शूटिया और आज ये संस्तान के बावन से ज्यादा संस्ताओं को संचालिक कर रहा है और इस देश का नाम महाराना प्रताप रखा महाराना प्रताप हम सब जानते हैं कि मेवार की उस धर्ती में पैदा होने के बाद उन्हों जिस स्वाभिमान के साथ देश की रक्षा करने के लिए हिंदुत की रक्षा करने के लिए अपना सब कुछ नियुहाचार करकर राज को छोड़ कर जंगल में जाकर खांस की रोटी खाकर देश के स्वाभिमान को बचाने का काम किया इसलिए महंतिकुजिनाजी ने इस संस्ता का नाम महाराना प्रताप के नाम से ताकि इस संस्तान में पढ़ने वाला हर नोजवान महाराना प्रताप के जीवन उनकी त्याग उनकी तपश्या उनकी स्वाभिमान से पेड़ना लेकर एक ऐसी पीड़ी तयार हो जो आजादी के आंदोलन में भी सक्री भागी राद है जिसमें देश के नोजवानों में अच्छी शिक्षा संस्कार समग विकास के साथ राष्ट बक्ति हो देश बक्ति हो स्वाभिमान हो और इसी लिए उस समय की पीड़ी को तयार किया जिससे आज हम कह सकते हैं कि आजादी के 75 साल बाद हम इस देश को एक विक्सित राष्ट एक समग डस्तिकोन का राष्ट जिसमें हमारा नोजवान बोद्धिक शम्ता के साथ साथ नए सोच नए विचार नए नवचार नए चिंतन के साथ किस तरीके से भारत को विक्सित राष्ट बनाने के अपने संकल को पूरा करें और इसलिए मन दिक्वजी नाज जी ने उस समय आजादी की लड़ाई का निक्तित किया और उसके साथ साथ आजादी की लड़ाई के साथ एक ऐसे नौजवानों को अच्छी शिक्षा आप देख लीगे 52 संस्ताओं के समय उस समय उन्होंने मैईदा शिक्षा पर तक्नीकी शिक्षा पर अग्रिकर्चर पर आयुएग पर मेडिकल कोलेज पर कोई शिक्षा का ऐसा शित नहीं है जिसकी संस्तान उन्होंने श्रूर नीकी औ और उसके साथ साथ उस समय गोरकपुर में विशिद्याले बढ़ना चीए जितनी जमीन जितने संसाधन सब सरकार को देकर गोरकपुर में विशिद्याले के स्थापना की ऐसे महन्त को हल्म आज इस संस्थापक दिवस्त पर याद करते हैं उनकी त्याग प्रपश्चा उनका सोज उनकी दूर्दस्टी से हमें नई पेड़ना मिलती है ताकि हम आने वाले समय के अंदर मानने प्रधान मंतिजी का जो सपना है जो संकल्प है एक विक्सित राष्ट बनाने का उस संकल्प को पुरा कर सके पसातियों देश और दुनिया के अंदर हो जो कुछ भी देश दुनिया के अंदर बद्लाव लाएं वह बद्लाव लाने का कारम हमारे नोजवानों ने किया है और इसी लिए उस बद्लाव करने के अद्बूश शम्ता चिंतन सोच नवच्वार विचार भारत के नोजवान के पास है और आज हम गर्व के साथ क्या सकते हैं कि भारत को विच्षित दाश बनाने में हमारे सामने जो नोजवान पिड़ी बेठी है जो बद्धिक शम्ता से जिसमें नए करने की सोच है वही बद्लाव लाकर इस भारत को विच्षित दाश बनाने के संकल को पूरा करें और इसी लिए एक सम्रंद राष्ट के लिए उसकी सम्रंद विरास्त को याद करना है उस समय किस तरीके से मन दिग्वजिनाज जी ने एक समग्र दश्टी को उनके साथ काम किया तो हमारी विरासत को याद करें हमारी संस्कृति को याद करें हमारा समर्थ आध्यात धर्म और उस सारे महान वेक्तित जिन्हों ने उस समय नोजवानों की पीड़ी को पेढ़ना दी कि आज भी हमारे लिए पेढ़ना सोथ हैं कि शामिवेक आनन्द हो मदन महान मालवे हो महान दिग्वजिनात हो इन समने कहीं न कहीं भारत के नोजवानों के दिशादी एक मार्दशन दिया और इसी लिए हम हमारी विरासत को भी याद करें वर्तमान में और भईश्ट के अंदर एक नए भारत बनाने के संक्र्व को पुरा करें कि आज मुझे कुशी है कि महाराना प्रताफ शिक्षा परिशत इसी तरीके से विविन प्रतियोगताओं के माध्यम से जिसमें हजारों विध्यार्ति भाग लेते हैं उन प्रतियोगताओं को आयोजन के पीछे मक्सद यह रहता है कि हम एक स्वस्थ कंपिटिशन कराएं उस स्वस्थ कंपिटिशन के अंदर सब लोग शिक्षा के साथ अपने समग विकास अपने विक्तित विकास इसलिए यहां प्रतियोगताओं चलने वाले सब्ता के अंदर के वल शिक्षा के अंदर कंपिटिशन ही होता एक नौजवान के समर्ग विकास के लिए उसके नए दोस्तिकों को बनाने के लिए उन सारे विश्यों पर प्रतियोगता होती है जो हमारी विरासत को भी याद करें हमारे वर्तवान को भी और हम भईश के अंदर जो बदलाओ करने जा रहे हैं उसमें स्वस्त प्रतियोगता के रूप में सभी विध्यारती भाग ल करता हूं जिनों ने इस प्रत्योगता में जीत कर विजयता के रूप में विजयता बने और उन नोजवानों को जो प्रत्योगता में नीजीत पाए अगली बार और कड़ी मेनद करके और प्रिशन करकर निश्यतूर से आने वाले समय के अंदर वो प्रत्योगता में जीते ऐस इसी मेरी उन सब को शुक्कामना है कि साथियों उत्तरप्रदेश कि देश का वह राज्ज है जहां कि भेववपुर संस्क्रति यहां कि आध्यात्रिक यहां के कठिम परिश्णम करने वाले लोग आजादी के हांदोनन की विरासर लेकिन उसके साथ बदलते उत्तरप्रदेश एक ऐसा राज जो आध्यात्में भी है संस्क्रति के नगरी भी है देश प्रदेश भी है लेकिन जो विकास की दस्टी से जो नए आधुरी विकास की दस्टी से दुनिया का सबसे बढ़ता हुआ देश जिसकी एक समग दस्टी को नए विजाब रखने वाले मुख्यमंती जिनों ने अपनी वेबो संस्कृति से संस्कृति आध्यात्म धर्म की नगरी प्रदेश बनाने के साथ साथ किस तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर रिज़ का सेक्टर हो जाए सर्विस का सेक्टर हो जाय नोजवानों को अच्छी शिक्षा मिनने का हो अच्छी शिक्ष्षा हो तक्नीकी ग्यान विज्ञान गुए उस दिशा के अंदर के एक लंबा डश्कोंद बना कर काम शुरूब किया है कि उत्तरप्देश कि जो विश्व के कई राज्यों को मिला कर भी कि देश नहीं बन सकते इतना बड़ा उत्तरप्देश है लेकिन आज इस उत्तरप्देश के अंदर शांति है कानून वैस्ता बैतर है हर वेक्ति को न्याय सम्मान समता मुलक समाज का निर्मान की योजना और इसी लिए जिस देश के अंदर शांति होती है वो देश और प्रदेश प्रगत्ती और कुशाली के और बढ़ता है कि आज दुनिया के लोग कि आर्थी के लिए उत्तरप्देश की धरती को चुनते हैं भारत का जितना उध्योग पती मुझे पता नहीं कि इसके पहले मैंने कभी कोई उध्योग पती मुझे मिला हो जिसने का मैं उत्तरप्देश के अंदर कोई कार खाना उध्योग लगान दुनिया की बड़े से बड़ा देश भी एक आर्थिक डेश्टिडेशन के रूप में उत्तर प्रदेश उसकी प्रात्पिक्ता होती है और किस तरीके से यहां के बुख्यमंति जी का सोच है कि उत्तर प्रदेश को आर्थिक प्रदेश बनाना है यहां लोगों को रोजगार मिले मुझे याद है कि समसे ज़्यादा अगर प्लायन होकर देश के अंदर जाता था तो उत्तर प्रदेश का वेक्ति जाता था चाहे मेरे कुटा के अंदर हो चाहे राजस्तान में हो चाहे महाराश्ट में हो तमाम प्रदेश के अंदर आपको कहीं ने कहीं उत्तर प्रदेश का वेक्तिया प्रदेश में मिलेगा और इसलिए उन्हें का उत्तर प्रदेश के नोजवान को उत्तर प्रदेश की धर्ती पर काम मिले उसकी बोधिक शम्ता का कि उसकी नए इनोवेशन करने का नए विचार का नया चिंतन का लाप उत्तर प्रदेश को मिले इस देश को मिले और इसी डश्टी कोन से आज उत्तर प्रदेश आर्थिक तंत्र के रूप में भी तेजी से बढ़ रहा है मैं मुक्यमंती जी को इस्पेशल धन्यवाद विशेश उपसे धन्यवाद देना चाहता हूं जब कोरोना वेश्टिक महमारी थी तो परिवार के परिवार लोग आपस में नहीं मिलते थी उस समय योगी आदित नाज जी ने उन डोक्टरों का उन नर्सिंग श्टाप का उन काम करने वाले सुप कोरोना युद्धाओं का होसला तो बढ़ाया लेकिन खुद व्यक्तिशे रूप से कोरोना पीडित होने के बाद भी हर स्प्रताल में गए और लोगों का जो सांस बढ़ाया उसके कारण उत्तर प्रदेश के इतने बढ़े प्रदेश के अंदर जहां हजारू गाउं धानिया है उसके अंदर उन्होंने सौस्त की दस्ती से एक निश्यत रूप से सर्शेश काम किया और आज इसी दस्तिकों से चाहे मार्त शुषू मुत्तिदर हो हर सेक्टर के अंदर आज बात हो रही थी किस तरीके से उत्तर प्रदेश ने केवल उन्हों को राष्टी इस्तर पर ही नहीं आने वाले समय के अंदर चाहे शिक्षा हो चाहे चिकिस्षा हो उन्हों दो मापड़ंडों पर सबसे आगे उत्तर पदेश रश्यत में आगे रहे इस दिशा के अंदर एक नई सोच के साथ काम किया जा रहा है मुझे एक कुशी है कि हमारे देश के अंदर हमको जी टूंटी के अध्यक्षा करने का एक बड़ा सोभाग मिला है और उत्तर प्रदेश के अंदर भी जी टूंटी को लेकर बहुत सारे कारे कम होंगे विशेश रूप से अग्रिकर्चर सेक्टर के अंदर उत्तर प्रदेश जा 76 प्रतीशत सरपेस वाटर से सिंचित पानी होता हो लक्ष है कि 100 प्रतीशत हम किस तरीके से सरपेस वाटर पहुचा कर यहां कि किसानों को संबद कर सके कुशाल कर सके क्योंकि उत्तर प्रदेश एक कश्री प्रदेश है इसलिए अग्रिकर्चर प्रोटक्शन बढ़े उसका वेलु एडिशन बढ़े और आने वाले समय में जी टॉंटी की कॉंफरेंस के माध्यम से यहां का पेदा हुआ अग्रिकर्चर का उत्पादन को व में विशेश रूफ से उत्तर प्रदेश में कई कारे कमाये दित होंगी मैं इस मोक्य पर विशेश रूफ से महाराणा प्रताब शिक्षा परिशक के उन सभी संचालों का उनके अध्यक्ष जी का और एक मार्दक्षक के भूमी मिका के अंदर जो मुख्य मंती जी ने इस शिक्षा परिशक के माध्यम से शेशनिक डश्टिक उनको एक नई दिशा दिये आने वाले समय में यहां पर पढ़ने वाला बच्चा देश दुनिया में नित्त करेगा क्योंकि शिक्षा के साथ समग डश्टिकों आध्याद में धर्व का डश्टिकों अच्छे संस्कारों का डश्टिकों उसको दिशा देगा में पुने एक कारिशी लोगतंत के रूप में उत्तरपदेश भारत ने अपनी छवी बनाई है हम मदर्व और डेमोकेसी हमारी प्राचिमतर लोगतंत पद्दती और किस तरीके से लोगतंत के माध्यम से हमने इस 75 साल की यात्रा में आर्थिक सामाजी विकास किया उस लोगतंत की सर्शक मजभूत करने में उत्तरपदेश की बहुत बड़ी भूमिका रही है और इसलिए उत्तरपदेश के अंदर हम लोगतंति मुल्यों की स्थापना करते हुए हमारे हर विध्यार्तियर नोजवानों के अंदर अपने कारे में हमारे विहार में हमारे आच्रण में लोगतंत की कारिशेली हो और किस तरीके से अब चर्चा सवाद बाचीत करकर हमारी सारी समगर दश्टिकोन लगा कर किस तरीके से उत्तरपदेश भारत तो बढ़ा सकते हैं उसमें हमारा योगदान दें पुने आज मुझे अच्छा लगा मुक्यमंत्री जी के आग्रेपर में आया गोरकनाग मंदिर के मैंने दर्शन किये और उनके दश्टिकोन का भी बाचीश से पता चला मैं इस विश्वास बरोसे के साथ कह सकता हूं आप इंतिजार की जिए एक दिन वक्त आएगा कि उत्तरपदेश दुनिया के अंदर आर्थिक डिस्टिकेशन का महत्कुन केंद बनेगा उत्तरपदेश की में रहने वाले हैं हर नोजवान को नहीं रोजगार मिलेगा यहां का किसान संब्रशीद होगा एक शांद प्रदेश एक कानून का राज का प्रदेश होगा और हम हर इस्तर पर उत्तरपदेश देश दुनिया में आगे रहेगा ऐसी मेरी शुक्कावना है आप सबी को पुनेंग बहुत ब